नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों 31 अक्टोबर 2024 दिन गुरुवार दीपावली बना देवय और दुरलब महाशुब सयोंग चार राशियां होंगी करोडपती जी हाँ दोस्तों मालक्ष्मी के आशिरवाद से 31 अक्टोबर दीपावली के दिन बना रहा महाशुब सयोंग महालक्ष्मी योग में बारा राशियों में से चार राशिवालों के किस्मत चमकने वाली है ये चार राशिवाले इस दीपावली करोडपती बनने वाले हैं रही है जिससे इन चार राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कश्ट मिटने वाले हैं और इन चार राशी वालों के जीवन में होंगे अपार खुशियां ही खुशियां जिससे इन चार राशियों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों ये खुशनसीब और भागेशाली राशियां कौन-कौन सी है जो मालक्ष्मी की क्रिपास से 31 अक्टोबर 2024 दीपावली के दिन बन रहे मालक्ष्मी योग में करोडपती बनने वाली है ये चार राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको उनी चार भागेशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्योंकि ये दीपावली इंचार राशी वालों के लिए बहुत ही महतवपूर्ण रहने वाली है दोस्तों वीडियो शुरू करें सबसे पहले आपसे रेक्वेस्ट करते हैं मालक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी जरूर लिखें जिससे मालक्ष्मी का अशिर्वाद आपको सीधे प्राप्ट हो सके साथी साथ चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकॉन को प्रेस करें और जादा से जादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेर करें दोस्तों बता दे दीपावली पर पूरा देश चोटे-चोटे दीपों की रोशनी से जगमगा उठता है हिंदु धरम के प्रमुक तिहारों में से एक दीपावली का पर्व देश भर में धूमदाम से मनाया जाता है पंचां के अनुसार प्रतिवर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्यत इथी को दीपावली का पर्व मनाते हैं इस दिन घरों को दीपक, मुंबत्ती, जालरों से सजाने के साथ साथ गणेश लक्ष्मी की पूजा करने का विधान है मालक्ष्मी के अलावा इस दिन कुबेर भगवान की पूजा करने से शुब फलों की प्राप्ति होती है इस साल दीपावली की तिथी को लेकर थोड़ा असमजस की स्थिती बनी हुई है क्योंकि इस साल अमावस्य तिथी दो दिन पढ़ रही है ऐसे में कही लोगों का मानना है कि दीपावली का पर्व 31 अक्टोबर को तो कही लोगों का 1 नवंबर को मनाना सही होगा ऐसे में काशी सहित देशभर के प्रमुक जोदिश ने बताया है कि आखिर किस दिन दिपावली का पर्व मनाना शुब हो सकता है वैदिक पंचांग के अनुसार हिंदू धरम में किसी भी व्रत त्योहार का आरंब उद्यातिथी के साथ किया जाता है उद्यातिथी का विशेश मैत्व है लेकिन दिपावली की बात करें तो इस दिन पूजा प्रदोशकाल में की जाती है वहीं कही लोग उद्यातिथी के हिसाब से एक नवंबर को दिपावली का पर्व मनाने की सोच रहे है बतादे की दिपावली पर लक्ष्मी पूजा हमें प्रदोश काल से लेकर मध्य रात्री के बीच में की जाती है इसलिए 31 अक्टोबर 2024 लक्ष्मी पूजा के लिए सटीक तिथी हो सकती है दिपावली को लेकर जोतिश्यों का मानना है कि कार्थिक महीने की अमावस्य प्रदोश काल से लेकर मध्य रात्री तक ही लक्ष्मी पूजा करना सबसे ज़्यादा शुब माना जाता है क्योंकि प्रदोश काल में लक्ष्मी जी का प्रदुर्भाव माना जाता है ऐसी सिथी में अमावस्य तिथी 31 अक्टोबर से आरंब हो रही है जो 1 नवंबर को शाम को समाप्त हो रही है पंचांग के अनुसार कार्तिक मास की अमावस्य तिथी 1 नवंबर तक है लेकन दिवाली 31 अक्टोबर को मनाई जाएगी बता दें की अमावस्य तिथी 31 अक्टोबर को दुपहर 3 बचकर 12 मिनित से शुरू होकर 1 नवंबर को शाम 5 बचकर 14 मिनित समाप्त होगी जिसके बाद प्रतिपदा तिथी शुरू होगी 1 नवंबर को निशीत महुर्थ प्राप्त नहीं हो रही है ऐसे में दिवाली 31 अक्टोबर को मनाना शुब होगा दोस्तूं आपको बता दे धन्तेरस से भाइ दूछ तक करीब 5 दिनों तक चलने वाला दीपावली का तियोहर भारत और निपाल समित दुनिया के कही देशों में बनाया जाता है दीपावली के दीप उत्सव भी कहा जाता है क्योंकि दीपावली का त्योहार अंदकार पर प्रकाश की विजे को दर्शाता है हिंदु धरम के अलावा बौध, जैन और सिख धरम के अनुयाई भी दीपावली मनाती है जैन दरम में दीपावली को भगवान महावीर के मोक्ष दिवस के रूप में मनाया जाता है इस दिन घरों में मा लक्ष्मी और भगवान गणिशी का पूजन किया जाता है और ये पर्व हर्शो उलास और सुख समरदी का प्रतीक माना जाता है दिपावली हर साल कार्थिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावसी तिथी को पढ़ती है जी हाँ दोस्तों दिपावली का शुब महौरत बता दे इस बार भारत में लक्ष्मी पूजा का सर्वशेष्ट महौरत प्रदोशकाल व्रिशब लगन और चौगरिया के हिसाब से लक्ष्मी पूजन के लिए सबसे सर्वशेष्ट महौरत 31 अक्टोबर की शाम को 6 बज़ कर 25 मिनिट से लेकर 7 बज़ कर 13 मिनिट के बीच का समय का है कुल मिलाकर 48 मिनिट का ये महौरत सर्वशेष्ट रहेगा आपको बता दी इस दिवाली में मालक्ष्मी के आशिरवासी महाशुब सईयोग महालक्ष्मी योग अमरित सिद्धी योग का निर्मान हो रहा है जिससे इस बार की दीपावली का महत्व और अधिक बढ़ गया है दिपावली पर मालक्ष्मी की पूजा का विशेश विधान है इसी दिन संध्या और रातरी के समय शुब महुरत में मालक्ष्मी विग्नहर्ता भगवान गणिश और माधा सरस्वती की पूजा और आराधना की जाती है पुरानों के अनुसार कार्तिक मास की अंदेरी रात में मालक्ष्मी स्वयम भूलोक पर आती है और हर घर में ही विचरन करती है इस दोरान जो घर हर प्रकार से स्वच और प्रकाशित हो वहां से अंशरूप में ठैर जाती है इसलिए दीपावली पर साफ सफाई करके विदिविधान से पूजा करने से माता लक्ष्मी की विशेश क्रिपा आपको प्राफ्त होती है लक्ष्मी पूजा के साथ साथ कुबेर पूजा भी की जाती है पूजन के दोरान इन बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए पूजा स्थल पर एक चौकी रखें और लाल कपड़ा पिछा कर उस पर लक्षमी जी और गणेश जी की मूरती आप रखें, दिवार पर लक्षमी जी का चित्र लगाएं, चौकी के पास जल से बरा हुआ एक कलश रखें और माता लक्ष्मी और भगवान गरेश जी की मूर्ती पर आप तिलक लगाए और दीपक जलाकर जल, मौली, चावल, फल, गुड, हल्दी, अबीर, गुलाल, आती, अर्पित करें और माता लक्ष्मी जी की स्तुधी करें इसके साथी देवी सरस्वती, मा काली, भगवान विश्नु और कुबेव देव जी की भी आप पूजा विधी विधान से करें, श्रधा भाव से करें, माहलक्ष्मी पूजन उस दिन पुरे घर परिवार को एकत्रित होकर करना चाहिए, लक्ष्मी पूजन के बाद तिजोरी भाई खाते भी की भी पूजा करें, पूजन के बाद शधा अनुसर जरूरत मंद लोगों को मिठाई और दक्षिना दे, इसे मातालक्ष्मी प्रसन हो जाती है और आपके घर में धन के बंडार बरे रहते हैं, चले अब बात करते हैं, उन खुशनसीब और भागेशाली रा करोड़पती बनने वाले हैं, ये चार राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं, और धन की देवी मालक्ष्मी इन चार राशी वालों के घर इस दिवाली पधार रही हैं, जिससे इन चार राशी वालों को करोड़पती बनने से कोई नहीं रोक सकता, ये चार राशी वाल धन से माला माल होने वाले हैं जीहां दोस्तों जिन खुशनसीब और भागेशाली चार राश्यों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन चार खुशनसीब और भागेशाली राश्यों में जो पहले ही राश्य आती है वो है तुला राश्य तुला राशी वालों को बता दे धन की देवी माता लक्ष्मी इस दिवाली आपके उपर बेहत प्रसन है आपके उपर अपार क्रिपादरिष्टी बरसाने वाली है जिसकी वज़े से ही तुला राशी वालों आपके जीवन में आने वाली धन समंदित सभी परेशानिया दूर हो जाएंगी आप अपने कारिशेत्र में अपार सफलता प्राप्त करेंगे चारों तरफ से आपको धन प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे माता लक्ष्मी के कृपा से ही धन कमाने के मार्ग में आने वाली सभी बादाएं अब दूर होंगी आप अपने कारिशेत में चारों तरफ से पैसों का आगमन होगा आय के नए स्तोत्र आपको प्राप्त होंगे नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों की आय में वृदी होने के साथ साथ पदोनिती होने के भी पूरी संभावना है माता लक्ष्मी की कृपा तुला राशी वालों इस दिवाली आपके उपर विशेश रूप से पढ़ रही है व्यापार के शेत्र में अचानक आपको लाब होगा धनलाब के जबरदर्स योग बन रहे हैं ग्रहस्त जीवन में सुक शान्ती रहेगी माता लक्ष्मी की विशेश कृपा इस दिवाली तुला राशी वालों आपके उपर पढ़ रही है जिससे आपके जीवन में होंगे अब अपार खुश्यां ही खुश्यां साथी साथ यदि आपको वियापार शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो ये योजना आपकी अविश्य सफल होगी वियापार में आपको सफलता प्राप्त होगी कहना गलत नहीं होगा इस समय जिस भी कारे में आप हाथ डालेंगे वे कारे सफल होंगे क्योंकि इ और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भागिशाली राशी आती है वो है मेश राशी। इनके घर खुशी का माहूल रहेगा। मालक्ष्मी की कृपा जिष्टी इनके घर लगातार बनी रहेगी जिससे आपके घर परिवार की हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी। मालक्ष्मी की कृपा से आपको चारों तरफ से धनलाब होगा। व्यापारी लोगों को धनलाब आपके योग बन रहे हैं, धार में कार्य आपके घर परिवार में ही संपन हो सकते हैं, नए कार्य को करने के लिए ये समय आपके लिए अनुकूल है, जो भी आप नए कार्य का शुबारंब करेंगे उसमें आपको निश्चित तोर पर सफलता मिलेगी, दिवाली में बन रहे म मालक्ष्मी योग में आपकी किस्मत चमकने वाली है। मालक्ष्मी की क्रिपा से आप लोगों को कर्ज से भी मुक्ति मिल जाएगी। मेश राशी वालों आपका कोई कर्ज अगर चल रहा है उस कर्ज से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। अकस्मिक धनलाब के जवरदस्त राजयोग इन राशी वालों के उपर इस दिवाली बन रहे हैं। मालक्ष्मी की क्रिपा से आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी। मेश राशी वालों को हर कारे में सफलता मिलेगी। साथी साथ नौकरी में प्रमोशन से धनलाब हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा। ये दिवाली मालक्ष्मी के आशिरवात से आपके लिए अत्यंत लाबकारी और बहुत ही भागिशाली साबित होने वाला है। चारू तरफ से आपको लाब ही लाब मिलने वाला है। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब और भागिशाली राशी आती है वो है कुम्ब राशी। कुम्ब राशी वालों को बता दे धन की देवी माता लक्ष्मी आपके उपर इस दिवाली सबसे अधिक महरबान रहने वाली है। आपके उपर लगातार माता लक्ष्मी की विशेश कृपादरिष्टी बनी रहेगी। जिसकी वज़े से ही आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। साथी साथ जो कार्य काफी सालों से रुके हुए थे वे भी अब सफलता पूर्वक पूर्ण हो जाएंगे। अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। साथी साथ आप अपनी सभी कर्जों से मुक्ती पाने में भी काम्याब रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। माता लक्ष्मी की क्रिपा से आपके आर्थिक सिती कुम्ब राशी वालों मजबूत बनेगी। साथ ही साथ यदि आप कोई नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो ये योजना सफल होगी। आप नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं। इससे प्रबल योग बन रहे हैं। कुम्ब राशी वालों कहना गलत नहीं होगा। मातलक्ष्मी की कृपा से इस दिवाली आपको चारों तरफ से धनलाप प्राप्ती के अनेक योग बन रहे हैं। जबरदस्त धन प्राप्ती के संकेत इस दिवाली आपके लिए बनते हुए नजर आ रहे हैं। आपको चारों तरफ से धनलाप होगा। घर परिवार में खुश्यों का माहोल रहेगा। महालक्ष्मी की कृपा कुम्ब राशी वालों इस दिवाली आपके उपर विशेश र कन्या राशी वालों को बता दे मालक्ष्मी की जबरदस्त कृपा आपके उपर इस दिवाली पढ़ रही हैं। जिससे आपके जीवन में अब खुश्यों की बहार आने वाली है। कन्या राशी वालों आपको बता दे इस दिवाली मालक्ष्मी की कृपा से आप दिन दुग मालक्ष्मी की कृपा से व्यापार के शेत्र में किये गए कार्य अधिकतर सफल रहेंगे। कृपा से कन्याराशी वाले आपको नौकरी प्राप्ती के भी योग बन रहे हैं। यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में पदवनती के साथ साथ वेतन व्रिधी के भी योग बनेंगे। साथी साथ आप इस समय कोई नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं, इसके भी प्रबल योग बन रहे हैं, साथी साथ कन्याराशी वालों सामाजिक शेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी, यदि आप नौकरी करते हैं, तो नौकरी में पदोनती के साथ साथ बेदन के भी योग रहेंगे, साथी साथ आप इस समय कोई नया वाहन या मकान भी खरीद सकते हैं, इसके भी प्रबल योग बन रहे हैं, साथी साथ कन्याराशी वालों सामाजिक शेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी, कन्याराशी वालों आपको चारों तरफ से अब ध्यारती हैं, उन्हें शिक्षा के शेत्र में सफलता प्राप्त होगी, संभावना बन रही है, आपके द्वारा किये गए सभी प्रयास बहुती आसानी से सफल हो जाएंगे, आप बड़ी सी बड़ी मुश्किलों का समाधा निकालेंगे, कन्याराशी वालों आपके घर पर साथ करने वाली है, धन प्राप्ति के अनेको योग कन्याराशी वालों आपके लिए बन रहे हैं, ये दिवाली आपके जीवन में चार चांद लगाने वाली है, आप दिन दुगनी, राच चोगनी तरक्की करेंगे, इस समय का भरपूर लाब उठाएं, समय को अपने हाथ स ना जाने दे, तो दोस्तों ये थी वो भागिशाली राशियां जो कि मालक्ष्मी की करिपा से इस दिपावली करोडपती बनने वाली है, ये चार राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं, मालक्ष्मी की करिपा से इस दिपावली इन चार राशी वालों को अनेक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिससे ये चार राशी वालों का जीवन बदल जाएगा मा लक्ष्मी का आशिरवाद आप सभी को प्राप्त हो आप सचे दिल से कमेंट बॉक्स में जै मा लक्ष्मी अविश्य लिखे वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें